नावस्कार आप देख रहे हैं न्यूज चक्र मैं अभिसार शर्मा इस देश को एक प्रधानमंत्री चाहिए एक प्रशासक चाहिए कोई रिशी मुनी या त्रेता युग का कोई अवतार नहीं चाहिए इस देश को विपक्ष चाहिए कोई यूट्यूब या सोशल मीडिया प्रचारक नहीं चाहिए इस देश को चाहिए एक जागरूख जनता जो अपने सरकार को जवाब देह बनाए भक्त नहीं चाहिए जो हिंदू-मुसलिम तमाशे पर या फिर राम मंदिर में सराबोर होकर असली मुद्दों से अपना ध्यान पीछे हटा ले हमें एक जागरूख देश चाहिए और मैं आपको बताता हूँ कि क्या बदल गया है किस तरह से इस देश की मानताएं जो हैं वो रसातल में जा रही है सबसे पहले ये तस्वीर देखिए यहाँ पर आप देखिए दिली के मुख्यमंत्रिय अर्विन के जिवाल मुलाकात कर रहे हैं वारह साल की उस लड़की के माबाप से जिसका बेरहमी से बलातकार किया गया और सिर्फ बलातकार नहीं किया गया उसके गुपतांगों पर हमला भी किया गया है कुछ याद आया? निर्भया जी यहाँ निर्भया जब निर्भाया कांड हुआ था ना तो पूरा देश उससे हताश था पूरा देश उससे नाराज था पूरा देश हिल गया था, सडकों पर आ गया था कि दिल्ली में महिला सुरक्षा को लेकर क्या हालात है मगर आज, आज कोई सडकों पर नहीं है चलिए मान सकता हूँ मैं, सडकों पर लोग इसलिए नहीं है क्योंकि कोरोना संकट है मगर क्या आप उस तरह का आक्रोश मुक्यधारा की मीडिया में देख रहे हैं न्यूस चैनल्स में देख रहे हैं क्योंकि बारा साल की उस मासूम के साथ जो हुआ वो निर्भया से कम नहीं था मैं आपको बतलाता हूँ कि उस मासूम की आवाज में न्यूस चैनल्स क्यों नहीं आ रहे हैं उस मासूम की आवाज में न्यूस चैनल्स इसलिए सामने नहीं आ रहे हैं क्योंकि अगर उसकी आवाज उटाई जाएगी तो दिल्ली पुलीस कट घरे में होगी दिल्ली पुलीस कट घरे में होगी तो वो लोग कट घरे में होंगे जो जिसके अंतरगत दिल्ली पुलीस काम करती है यानि की देश का ग्रह मंत्रा ले देश का ग्रह मंत्रा ले कौन चला रहा है माननी अमिट शाह और जाहिर से बात है आमिट शाह के लिए न्यूस चैनल्स किसी वी तरीके से मुश्किल हालात पैदा नहीं कर सकते कितना कुछ बदल गया है ना निर्भया को लेकर तमाम न्यूस चैनल्स 24 घंटे आवाज बुलंद कर रहे थे कल्पना कीजिए अगर निर्भया जैसी ही घटना इस वक्त हुई होती या कल्पना क्या उस 12 साल की लड़की के साथ जो हुआ वो निर्भया जैसी घटना से कम था क्या मगर तमाम न्यूस चैनल्स उस पर पूरी तरह से खामुश थे किसी ने उसके दर्द की बात नहीं की अब बात करते हापुड की दोस्तों हापुड में एक 6 साल की मासूम के साथ एक वहशी बलातकार करता है दोस्तों और नसिर्व बलातकार करता है उस 6 साल की लड़की के गुपतांगों पर वार करता है पुलीस ने ये स्केच रिलीस किया है जो इस वक्त आपके स्क्रीन्स पर है बताय जा रहा है कि जिस राक्षस ने जिस दानव ने उस छे साल की मासूम पर इतना बड़ा हमला किया था वो इस तरह से दिखता है क्या इस लड़की के लिए उत्तर प्रदेश के नीउस चैनल्स ये कह जाये देश के नीउस चैनल्स आवाज उठा रहे हैं? नहीं, क्योंकि देश के निउस चैनल्स हों, वो तो सिर्फ जह जह कार कर रहे हैं उत्तरपदेश सरकार की, उनके पास कहा फुरसत है, यूपी पुलीस पर सवाल करने के, प्रशासन से सवाल करने के, क्योंकि यूपी में लगातार हालाद बत से बत्तर होते जा रहे हैं, हाला जब निर्भया भी हुआ था या मेरे ख्याल से जब अखिलेश यादव की सरकार थी और उनका जो कारकाल का जो पहला हिस्सा था जब कानून यह वस्था बच से बत्तर थी उस वक्त भी उनके पार्टी के भी जो वोटर थे ना वो पुलीस को सही नहीं ठहराती थी मगर आज मानो एक प्लानिंग के अंतरगत पुलीस को की घलतियों पर परदा डाला जाता है पूरा प्रचारत अंतर लग जाता है पूरे न्यूस चैनल्स लग जाते हैं और मैं जानता हूँ मैं जो आपके सामने बाते रख रहा हूँ उस 6 साल की मासूम या उस 12 साल की मासूम के बारे में कई लोग कहेंगे कि भई पुलीस हर तरफ तो नहीं हो सकती सरकर हर तरफ तो नहीं हो सकती बिलकुल वो हर जगा मौजूद नहीं हो सकती है मगर आपको किसने रुखा है उन्हें कटगरे में रखने से उनसे सवाल करने से उन्हें जवाब दे बनाने से उन्हें मासूम के साथ जो हुआ कुछ देर के लिए मानलू कि प्रशासन की गलती नहीं हाला कि आप जानते हैं कि उत्तर पदेश में हालात किस तरह से बत्से बत्तर होते जा रहे हैं मगर ये चहरा ये है यूपी की जालाओन की निशू इसने आत्म हत्या कर दी जानते हैं क्या घटना हुई है ये अपनी दो सहीलियों के साथ एक मोबाइल फोन शॉप पर जाती है खबर आमर उजाला की है जो मैं आपके सामने कोट कर रहा हूँ ये लोग मोबाइल शॉप पर जाते हैं वहां खड़े कुछ लड़के इनकी तस्वीरें खीचने लगते हैं ये लोग मना करती है अचानक वहां पुलीस के जीप आ जाती है और इन लड़कियों को पुलीस ठाने ले जाती है आठ से दस घंटे तक इने जेल में रखती है पानी मांगते हैं पानी नहीं देते हैं आमर उजाला में जो ये रिपोर्ट आई है उसकी सहीलियां ये बात कह रही है और जब रात को दस बजे इने छोड़ा जाता है तब ये कहा जाता है कि दो दिन बाद हम फिर आएंगे आपसे पूछताच करने निशू से ये बेज़ती बरदाश नहीं होती और वो खुद को फांसी लगा देती है मैं पूछना चाहता हूँ जैसा कि आमर उजाला की खबर में उसकी सहीलियां दावा कर रही है जो लड़के इने छेड रहे थे उन पर क्या कारवाई होई बताइए कुछ देर के लिए मैं मान भी लूँ लड़के अलगातार ये कह रही थी उन पर ये आरोब था कि इन्होंने मोबाईल फोन्स की चोरी की थी कुछ दिनों पहले तो लड़के अलगातार ये कह रही थी अगर हमने चोरी की थी तो क्या हम दोबारा उस दुकान में आते कुछ देर के लिए मैं मान भी लूँ कि अगर ये मोबाईल चोर भी थी तो क्या कटर अपरा दी और एक सामान ये वक्ती में किस तरह का बरताव हो ये उत्तर प्रदेश पुलीस बिलकुल नहीं जानती और क्या ये सवाल बतार नागरिक आपको उठाना नहीं चाहिए बताईए क्यों नहीं उठाते आप क्या निशु की मौत इसी तरह से जाया जाएगी यहापुड में 6 साल की उस लड़की जिसके साथ बलातकार हुआ था वो घटना इसी तरह से खत्म हो जाएगी इसी तरह से आप आपने आखों के सामने से जाते हुए देखेंगे क्या ये सवाल आपको नहीं उठाना चाहिए बतार इस समाज के रहने वाले एक वोटर होने के नाते एक नागरिक होने के लाते आपको इस सवाल नहीं उठाने चाहिए चलिए मान लिया ये तमाम चाय दिल्ली की घटना हो हापूर की घटना हो ये तो मान लिया आप बीजेपी प्रशासित राज्य हैं दिल्ली में कानून ये वस्था तो चलो बीजेपी के अंतरगती आती है ना कहने को वहाँ पर अर्विन केश्रिवाल की सरकार है राजिस्तान की बात करते हैं ये बुजर्ग देख रहे हैं आप आटो चालक हैं वापस आ रहे थे कुछ भगवाधारियों ने इन्हें रोका उस पर जोर लगाया कि जैश्री राम के नारे लगाओ मोदी जंदाबाद के नारे लगाओ उसने मना किया तो इस कदर इसे पीटा गया ये तमाम तस्वीरें उसकी बांगी हैं अब ये तुरंट राम मंदिर शिलान्यास के बात हुआ है मेरे हाँ दो सवाल है पहला सवाल राम मंदिर शिलान्यास राम मंदिर आंदोलन से जुड़े लोगों के लिए एक बहुत बड़ी घटना है तो क्या राम इसकदर भगवाधारियों को प्रेरित करते हैं कि वो बेकसूरों मजलूमों पर इस तरह से निशाना बनाएंगे मर्यादा पूर्शूत्तम ने हमें ये शिक्षा तो नहीं दी राम का शौर हमें ये शिक्षा तो नहीं देता ना कि हम निहत्ते बेकसूर लोगों को इस तरह से टार्गेट करेंगे इस तरह से गाली गलोच करेंगे जिस तरह से आपका प्रचार तंत्र उस दिन से लगातार सोशल मीडिया में लगा हुआ है और मेरा दूसरा सवाल ये घटना तो राजिस्थान में हुई न? तो हमें राजिस्थान सरकार को कटधर में रखना चाहिए राजिस्थान में क्या हो रहा है? वहाँ पर जितने भी विधायक हैं वह भी रिजॉर्ट्स में रह रहे हैं अब भारती जाता पार्टी को डर लग रहा है उन्होंने अपने जो तमाम विधायकों को गुजरात भेज दिया है तो जाहिर सी बात है जब राजिस्थान में तमाम विधायक, तमाम पॉलिसी मेकर्स, रिजॉर्ट्स में रह रहे होंगे तो घरीब की तो यही हालत होगी ना और इसको लेकि हमें कटधरे में रखना चाहिए अशोगेहलोत सरकार को मगर कोई न्यूस चैनल उनसे सवाल नहीं कर रहा है, क्यूँ? क्योंकि जैसे इस घटना के ओपर आप अशोगेहलोत को कटधरे में रखेंगे तो जाहिर सी बात है भगवाधारी भी कटधरे में आ जाएंगे और भगवाधारी कटधरे में आ जाएंगे तो बीजेपी भी कटधरे में आ जाएगी इसलिए न्यूस चैनल ने इस घटना पर भी कोई जोर नहीं दिया है सामने आपके धेरों समस्याएं चीन अब भी हमारी जमीन पर बना हुआ है खुद रक्षा मंतराले इस बात को स्वीकार कर रहा है कि उन्होंने प्रवेश किया था बावजूद इसके कि प्रधान मंतरी ने हमें आश्वासन दिया था ना चीन आया है हमारी जमीन पर ना उन्होंने कोई कबजा किया है देश के सामने इतनी बड़ी गलत बयानी आप कल्पना कर सकते हैं चीन हमारी जमीन पर है लोग इस्तीफा दे देते हैं इस मुद्दे पर मगर क्या रक्षा मंत्री, क्या विदेश मंत्री, क्या ग्रह मंत्री, क्या खुद प्रधान मंत्री कड़गरे में हैं इस मुद्दे को लेकर क्या मुख्यधारा क्या मीडिया इस मुद्दे को लेकर उनसे सवाल कर रहा है, नहीं कर रहा है नौकरियां चली जाती हैं इस मुद्दे पर मगर ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है हमारा ध्यान किस तरफ है? हमारा ध्यान है सुशान सिंग राजपूद घटना करम पर मैं स्वश कर दूँ इस पर इंसाफ मिलना चाहिए मुझे ये बात भी समझ नहीं हा रही कि हदों को पार कर रहे हैं वो अपने आप में शर्वनाक है इन न्यूस चैनल्स ने दावा किया था जैसे कि आपने स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि सुशान सिंग की जो सेक्रेटरी थी दिशा सालियान जब उनकी लाश मिली थी तो के लाश पर एक भी कपड़ा नहीं था पोस्मॉटम रिपोर्ट का हवाला दिया गया था मगर आप ये खबर देखिए इस खबर को पुलीस ने सरासर गलत बताया है कुछ देर के लिए मैं मान भी लूँ कि वो खबर सही थी तो क्या उस परिवार के नाते दिशा के परिवार के नाते हमें इस तरह की बातों को सार्वजनिक करना चाहिए क्या मृत इंसान की कोई गर्मा नहीं है इन तमाम चीजों को लोग भूल गए हैं अगर तुम लोग वाकई सुशान सिंग राजपूत के लिए संघर्ष कर रहे होते ना तो बात समझाती मगर सही मायनों में तुम लोग पिठू हो उस पुलिटिकल पार्टी के हाथों जो चाहती कि किसी न किसी तरीके जिमाराज सरकार गिर जाए ये सिर्फ एक सियासी खेल है उसके अलावा कुछ नहीं मुद्दे जो होने चाहिए उस पर कोई बात नहीं हो रही है ना अर्थविवस्ता पर बात हो रही है ना कुरोना पर बात हो रही है ना चीन पर बात हो रही है उल्टा, इंडिया टुडे ये सर्वे लेकर आता है जिसमें कहा जाता है कि चाहे कुरोना संकट हो, चाहे अर्थवेवस्ता हो, चाहे चीन हो, प्रधान मंत्री का काम जबरदस्त रहा है उनकी लोग प्रियता 66 पीसदी से भी ज्यादा है मान लिया, बिल्कुल मान लिया मगर मैं इन न्यूस चैनल से पूछना चाहता हूँ, ये रिपोर्ट करने से पहले, क्या आपको थोड़ी सी भी शर्म आई थी पिछले 13 सालों से, इंडिया टुड़े का जो मैगजीन है, मेल टुड़े वो 13 साल बाद, यानि 2020 में आकर बंद हो गया है आर्थिक मंदी के चलते, और इन्होंने क्या चलाया था? कि प्रधान मंत्री, पूर्र प्रधान मंत्री मनमोहन सिंह से बहतर देश की अर्थेवस्था को संभाल रहे हैं प्रधान मंत्री मोधी तो ये पोल चलाने से पहले क्या आपके जहन में बात आई थी? कि नसिर्फ आपका mail today बंद हो गया है, बलकी, बलकी आपके अपने कई न्यूस चैनल्स बंद हो गए हैं या बंद होने की कगार पे हैं और हो क्या रहा है कटगरे में खड़ा किया जा रहा है इस शक्स को राहूल गांदी को वो शक्स जो फर्वरी के महिने से इस सरकार को चेतावनी दे रहा है कुरोना के मुद्दे पर और चीन के मुद्दे पर लगातार कंसिस्टिंटली मैं एक बात बता दूँ आपको तो राहूल गांदी को कटगरे में रखा जाना चाहिए उनपे सवाल उठाए जाने चाहिए कि क्या राहूल गांदी एक फुल टाइम पॉलटिशन है क्या राहूल गांदी एक गयर संजीदा राजनेता है मगर उन कारणों से नहीं जिन कारणों से news channels उन्हें कटगरे में रखते हैं News Channels इस सरकार को जवाब देह नहीं बनाते हैं सबसे पहला करतव वे होता है News Channels को इस सरकार को जवाब देह बनाना उनसे सवाल करना आज आप जो News Channels में काम कर रहे हैं समपादक वो खुद से एक सवाल पूछें कि क्या आपने कुरोना को लेकर, चीन को लेकर, देश की अर्थ वेवस्था को लेकर, कश्मीर में जहा हालाद बद से बत्तर हो गए हैं इन शार मुद्दों को लेकर इस सरकार को कढ़ घरे में खड़ा किया आपके स्वास्त मंत्री ये कहते हैं कि कुरोना से हम लडाई जीत गए हैं कुरोना में हालाद बहतर हो रहे हैं मगर आज की तारिक में कई पैमानों पर भारत दुनिया में नंबर एक है और पैमाने जब मैं कह रहा हूँ तो पॉजिटिव नहीं नकारात्मक पैमाने यानि की हालात यहां बच से बत्तर हो रहे हैं कुरोना के लेकर ही हम बगर बात करें क्या आप जानते हैं कि इस वक्त हमने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं एक दिन में मृतकों की तादाद जो है वो एक हजार से ज्यादा हो गई है एक हजार के माइने जानते हैं आप क्या होता है 26-11 में जो हमला हुए थे हमला हुआ था उसमें 166 भारती मारे गए थे और यहां कुरोना से एक दिन में एक हजार लोग मारे गए हैं और इस चीज़ को लेकर क्या ये सरकार जवाब दे नहीं है क्या ये सवाल आप के लिए इस देश की नागरिक के लिए बिलकुल भी नहीं जरूरी तो सवाल ये कि क्या आप ये सवाल उठाते हैं नहीं उठाते हैं तो ऐसे में क्या विपक्ष से सवाल करने का आपको अधिकार है बिल्कुल नहीं है आप क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं जिस दिन शिलान्यास हुआ एक न्यूस चैनल ये कह रहा था कि जिस तरह से त्रेता यूग में भगवान राम पुश्पक विमान में सवार होके आय उद्या में उतर रहा है और इस हेलिकॉप्टर में कौन थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोती है जब मैंने प्रधानमंत्री को देखा न तो मैं हत्प्रब रह गया भौशक्का रह गया मैंने उनकी वेश-भूशा देखी बहुत ही शालीन तासे परिपूर्ण मैंने उनकी उनकी दाड़ी देखी मानों एक संत लग रहे हूं एक रिशी मुनी लग रहे हूं और इस चीज़से पूरी तरह से भावविभोर थे तमाम नियूस चैनल्स मगर एक बात मैं स्पश कर दू हूं इस देश को एक रिशी मुनी की जरूरत नहीं है एक प्रशासक की जरूरत ह इस देश को जरूत है कैसे शक्स की जिसे जवाब दे बनाया जा सके देश की समस्याओं के लिए उसे हम खुदा ना बनाएं, अपने सिर्पे ना बिठाएं उन्हें इश्वर का दर्जा ना दें क्योंकि आप ही के वोट से वो बने हैं प्रधान मंत्री ये पार्टी सत्ता में आई है देश को चाहिए जवाब दे है सरकार और जिम्मेदार विपक्ष जो की अपने सरकार को कट घरे में रखे हमें सोशिल मीडिया प्रचारक, यूट्यूब प्रचारक नहीं चाहिए विपक्ष की नेता के तौर पर या हमें रिशी मुनी नहीं चाहिए जो इस देश की सरकार चलाएं नहीं सीधे तौर पर इस देश के जो प्रधान मंत्री हैं वो इन मुद्दों पर जवाब दें कुरोना को लेकर हालाद बत्से बत्तर क्यों हैं आप दूसरा आपने वादा किया था कि धारा 370 हटाए जाने के बाद कश्मीर देश की मुख्यधारा में शरीक हो जाएगा वहाँ हालाद बत्से बत्तर हैं एकॉनमी को 40,000 करोड का नुकसान हुआ है लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं तो कैसे कश्मीर मुख्यधारा में शामिल हो गया तीसरा सवाल आपको यह पूछना चाहिए सरकार से कि आखिर चीन हमारी जमीन पर क्यों बना हुआ है किसकी नौकरी जाएगी किसे कट घरे में खड़ा किया जाएगा यह सवाल तो मीडिया उठाता ही नहीं है अर्थ व्यवस्था आने वाले दिनों में हालाज जो बत से बत्तर हो रहे हैं अभी भी हो रहे हैं उसको लेकर सरकार के पास क्या प्लान है इस देश का दुरभागी ही माना जाएगा दोस्तों जहां सरकार और विपक्ष को मीडिया बराबरी के निगा से देखती है इस देश का दुरभागी माना जाएगा जहां डर के चलते जहां राजनीती के चलते कही ना कही इस सरकार से सवाल नहीं किया जाता और इसका नुकसान किसी और को नहीं देश की जनता को होगा जो इस वक्त हो सकता है धर्म और राश्ट्रवाद का धतूरा चाटे हुए बेहोश हो मगर जिस दिन आपकी आँखे खुलेंगी तब तक बहुत देर हो चुकी होगी मगर दियू उस शक्र में हम ये सवाल लगातार आपके लिए उठाते रहेंगे अभिसार शर्मा को दीजे अजासत नमस्कार